पता है जब भी मैं कुछ नियार ट्राय करने की कोशिश करता हूँ कोई न कोई गड़बड जरूर होती है एक तो ऐसे ही बहुत मुश्किल से ड्रॉकर पा रहा हूँ क्योंकि जॉब के साथ साथ खुछ और करना किसी जंग लड़ने से कम नहीं होता अब जॉब भी ज़रूरी है क्योंकि पापी पेट का सवाल है और आर्ट से महब्बत है इसलिए किसी भी हाल में आर्ट से दूर होना नहीं चाहता मैं बहुत दिनों से टोन पेपर ट्राइ करना चाहता था क्योंकि इस पे आर्ट वर्क्स बहुत कमाल के लगते हैं मिड टोन्स पहले से ही होते हैं आपको हाईलाइट्स और शैडूस के साथ में ही काम करना होता है तो फिर क्या एक दिन मैं मस तनाहाद होकर बैट के ड्रॉकर ने ड्रॉइंग ठीक ठाक हो भी रही थी कि अचानक जिसका डर था वही हुआ रिकॉर्डिंग आफ हो गई मैं सच बता रहा हूँ मुझे इतना गुसा आया कि मन किया फोन कमपनी के मालिक के सर पर दे मारूं और पूछूं इक काम वासीर बना दी हो इसके बाद मैंने वापस रिकॉर्डिंग शुरू भी की लेकिन तब तक इतनी ट्रॉइंग मैंने बना ली थी लेकिन मैं इतने गुस्से में था कि मैंने रेकॉर्डिंग फिर बंद कर दी फिर मैंने अपने दिल पे हाथ रखा और कहा और रेकॉर्डिंग शुरू की अब जो है सो यही है, इतना ही है देखो और क्या ही बोल सकता हूँ कभी-कभी मन होता है कि यह सब कुछ छोड़ दूँ लेकिन फिर मुझे महावीर जी की बाते हैं आद आ जाती है इसलिए बस लड़ते रहो, काम करते रहो और पीछे तो बिल्कुल ही मत हटना और आज के लिए बस इतना ग्यान काफी है एक दिन मेरा दोस्त मुझे से पूछ रहा था कि बैए यह क्या कर रहा है पैसे वैसे कमा, दिन भर ड्रॉ करते रहता है जम्यदारिया नहीं वा, सारा दिन ड्रॉ करके क्या मिलता है तुझे वेल, मैंने कहा, मुझे ड्रॉइंग ने वो दिया जो कभी गर्ल्फरेंड भी नहीं दे पाई मेंटल पीस जब तक थी, दिमार पे चड़के डांस किया करती थी मिभी क्या कर रहा है मेरा बीबी क्या कर रहा है आपका बेबी हग रहा है क्या… खेर असी मज़ाग तो अपनी जगा है बात करते हैं उस महान व्यक्ति की जिनका नाम है रविंद्रनाथ टैगोर जो एक लेखक होने के साथ साथ एक कवी, संगीतकार और कलाकार भी थे कुल मिलाकर उन्होंने 2000 से ज़्यादा कवीताएं, कहानिया, नाटक और उपन्यास लिखे जिनमें गितांजली हम सब की सबसे ज़्यादा प्रिया है और उनकी सभी रचनाओं में से सर्वोत्तम मानी चाती है वो पहले भारतिय ही नहीं, बलकि पहले एशन और पहले नौन येरोपियन वेक्ती थे जिनोंने साहित्य में नोबल प्राइज जीता और पता है, पुरसकार में मिले पैसों का उन्होंने क्या किया उन पैसों से उन्होंने बच्चों के लिए स्कूल बनाया 2004 में इनकी नोबल प्राइज की मेडल चोरी हो गई थी हाला कि स्वेडिश अकाडमी ने उस मेडल के दो रप्लिकाज फिर से दे दिये श्री टैगोर ने सिर्फ हमारा ही राष्ट्रगान नहीं लिखा बलकि बांगलादेश का राष्ट्रगान भी लिखा और स्री लंका के राष्ट्रगान के लिए प्रेणा का स्रोध बने महान फिजसिस्ट आइंस्टाइन और इनके बीच होई बातचीत को एक किताब नेचर आफ रियालिटी में लिखा गया है इन्होंने 60 की उम्र में ड्रॉइंग और पींटिंग बिल्कुल ही छोड़ दिया था क्योंकि इन्हें भी कलर ब्लाइंडनेस थी और जाते जाते एक और बात आपको बताऊंगा कि हमारे राष्ट्रपिता महात्मा गांधी को महात्मा कहकर संबोदित करने का श्रे भी इन्हीं को जाता है आपको ड्रॉइंग कैसी लगी मुझे कॉमेंट्स में बताना और वीडियो कैसी लगी वो भी मुझे बताना पसंद आई हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब किये बिना मच जाना मैं हूँ समित आपसे अगली वीडियो में मिलूँगा तब तक ये लिए बाबाई